भारत मां छिल्ला केटलाग समय थी कोरोना वाइरस ना केस मां सतत वधारों थे रहे हो छे अने निश्ना तो आ बीजी लहर ने वधू गंभीर मानी रहा छे भारत मां रसी करण अभ्यान नों त्रीजो तबक को पंड शरू थे गयो छे लोको रसी लईने सोशल मीडिया मां तेमनी तस्वीरों पंड शेर करी रहा छे आधरम्यान एक एवीपंड चर्चा चाली रही छे कि कई रसी वधू सारी अने वधू असरकारक छे केंद्रिया स्वास्थिय मंत्राले अनुसार भारत मां छिल्ला 24 लाग मां कोरोना वाइरस ना अल्मोस्ट 9000 मामला नों धाया छे ताजा आकडाओने सामेल करता भारत मां सक्रिय केस नी संख्या वधी ने 6,58,909 नी थे गई छे तो छिल्ला 24 लाग मां कोरोना ने लिधे 744 लोकों ना मृत्यू थाया छे आ साथेज भारत मां कोविट थी मृत्यू पामनारानी संख्या वधी ने 1,64,110 थे गई छे केंद्रिय मंत्राले अनुसार अतियार सुधी मां 7,3,54,255 लोकों ने कोरोना वाईरस नी रसी अपाई चुकी छे तो अखिल भारतीय आयर्विग्नान संस्था एम्स ना निदेशक डॉक्टर रणदीब गुलेरी आये चेतवनी आपी छे के जो कोविट सामे पूर्ती सकताई वर्तवामा नहीं आवे तो भारत फरी एकवार विकट परिस्थिती मां फसाई शके छे हालमा देशमा रसीकरणों त्रीजो तबक्क शरू करायो छे अने कोविशिल्ड अने कोवेक्सीन मां थी कई रसी वधू सारी एनी पन चर्चा शरू थाई छे भारतमा ड्रक कंट्रोलर जन्रल ओफ इंडिया डीसी जी आई ए कोविड नाइन्टीन ना इलाज माटे बे रसीयों ना इमर्जंसी उप्योग नी मनजुरी आपी दिधी छे अनिया बे रसी छे कोविशिल्ड अने कोवेक्सीन कोविशिल्ड ने असल मां ओक्सवर्ड एस्ट्राजेनेका नीज आवरुत्ती छे जरे कोवेक्सीन ने संपूर्ण पणे भारतनी रसी छे अने तेने स्वधेसी रसी पन कहवा मां आवे छे कोवी शिल्ड नो उत्पादन भारत मां सिरम इंस्टिट्यूट ओफ इंडिया द्वारा करवा मां आवियू छे तो कोवेक्सिन नो उत्पादन हैद्राबाद स्थित भारत बायोटेक कम्तनी एं इंडियान काउंसिल ओफ मेडिकल रिसर्च साथे मडीने करियू छे मोटा भागना तबीबी निश्नातों नो अभिप्राई छे कि कोरुना सामे लडवा माटे अतियार सुधी मां ते रसी ओ तैयार थाई ति बधा सुरक्षा रिपोर्ट सारा छे शक्य छे कि रसी करण पची सामान्य ताव आवे अथवा माथामा दुखाओ थाए कि रसी जियान लिधी होए ते जग्याए दुखाओ थाए डॉक्तरोंनू कहभू छे कि कोई रसी 50 टका सुधी पन असरकारक होई तो तेने सफ़र रसी नी श्रेणी मा मुक्वाम आवे छे रसी लिधा बाद देशमा घणा लोकोंने आड असर थई होवाना एहवालो पन मड़्या हता आ रसी नी असरकारक्तानी वाद करिये तो आ रसी नू अधर वरष अने तेना थी वधू उम्मर धरावता 23,745 लोकों पर परिक्षण करवामा आव्यो छे ज्यारे कोवेक्सिन ने भारतीय चिकित्सा परिशद IMCR अने हैद्रबाद स्थित भारत बायोटेक संयुक तुरीते विखसावी छे अर रसी ने बनववा माटे मृत कोरोना वाईरस नो उपयोग करवा मा आवयो छे जेथी ते लोकों ने नुकसान न पहुंचाड़े कोवी शिल्ड रसी नी असरकारक्ता नी वाद करिये तो ओक्सवर्ड एस्ट्राजनेका वैक्सीन ना परिक्षण मा जुवा मड़ियो हतु कि ज्यारे लोकों ने एक डोज अने बाद मा आखो डोज आप्पामा आवयो त्यारे तेनी असरकारक्ता नेउटका हती वेग्नानीको एक खुलासो करियो हतो कि कोवी शिल्ड रसी नी असरकारक्ता आमतो सित्तेर टका हती पन एक डोज पछी बीजो डोज अपाता तेनी असर लगभग नेउटका थाई शक्ये छे तो भारतनी कोवेक्सीन नो प्रभाविक दर एक्यास्षी टका छे जेत त्रॉन ट्रायल बादना डेटामा जोवा मढ़ियो हतु रसीना बे डोज केम जरूरी छे कोरुना वाइरसना मामला मा डबल्यू एचो नू अनुमान छे कि आ महामारी रोकवा माटे एंशी टका वस्तीनू रसी करण जरूरी छे आदर श्रीते नेउटका आ रसी शरीर मा प्रवेश्या बाद कोरुना ना चेप विरुद एंटी बॉडी पैदा करे छे तिनी असर्थवा माटे तिना बे डोज लेवा जरूरी छे केंद्र सरकारे कोरुना नी रसी कोवी शिल्द ना बीजा डोज नो समय गाडो चार हपता थी वधारी ने आट सप्ताह करी दिधो छे आ माटे नी भलामन रसी करण पर राष्ट्रिय तकनीकी सलहकार समू अने कोवीड-19 माटे रसी ना प्रवंधन माटे ना राष्ट्रिय समूहे करी हती अभ्यासमा जानवा मडियू छे के ज्यारे बीजो डोज 6-7 सप्ताहो वच्चे आपफामा आवयो त्यारे शरीर नी रोग प्रतिकारक शक्ती वधी गई हती जो के आट सप्ताह बाद बीजो डोज अपायो त्यारे आवु थयू नहतु आ पहला कोवी शिल्ड ना बनने डोज वच्चे 4-6 सप्तानू अंतर राखवा माटे सहमती सधाई हती एवु पन जनवायू हतु के बे डोज वच्चे नो समय गाडो वधारवानी वात मात्र कोवी शिल्ड वेक्सीन माटेज लागू पड़े छे कोवेक्सीन ना बे डोज वच्चे न समय गाड़ामा कोई फिरफार न थी आव्याू वेग्नानिकोनू कहवू छे के अत्यार सुधी जे रसी टेस्ट कराई छे ते शरीर मा वाइरस ने फरीथी फेलाता रोग छे अने लोकोने बिमार थता बचाव छे पन तेनू कोई प्रमार न थी के जे शक्सने रसी अपाई छे तेना थी अन्य लोकोने कोरोना संक्रमन नहीं थाए